उन्नीस सौ सत्तानवे की गर्मियों में नासा का पाथफाइंडर अंतरिक्ष यान मंगल की सतह पर उतरा और पृथ्वी पर अविश्वसनीय आइकॉनिक छवियों को प्रसारित करना आरंभ किया। कुछ दिनों बाद सब कुछ पूरी तरह से गलत हो गया। प्रसारण रुक गया। पाथफाइंडर टालमटोल कर रहा था, खुद को व्यस्त रख रहा था, लेकिन अपना सबसे महत्वपूर्ण कार्य करने में विफल रहा। आखिर हो क्या रहा था? पता चला कि उसके शेड्यूलर में एक बग आ गया था। ऑपरेटिंग सिस्टम में शेड्यूलर होता है जो सीपीयू को यह बताता है कि प्रत्येक कार्य पर कितना समय तक कार्य करना है और बदलकर कौन सा कार्य करना है। सही होने पर कंप्यूटर अपनी जिम्मेदारियों के बीच सरलता से चलते हैं, जिससे सब कुछ एक साथ करने का भ्रम होता है। लेकिन अगर चीजें गलत हो जाती हैं तो क्या होगा? इससे हमें यदि और कुछ नहीं तो कुछ सांत्वना मिलनी चाहिए। कंप्यूटर भी कई बार परेशान हो जाते हैं। हो सकता है कि शेड्यूलिंग के कंप्यूटर विज्ञान के बारे में सीखना अपने मानवीय संघर्षों के बारे में हमें कुछ विचार दे सके। पहली नजर है कि आप अपने काम को प्राथमिकता देने का समय आप इसे करने में व्यतीत नहीं कर रहे होते हैं। मसलन, जब आप इनबॉक्स चेक करते हैं तो सभी संदेशों को स्कैन करते हैं, सबसे महत्वपूर्ण चुनते हैं। जब आप उससे निपट लेते हैं तो आप दोहराते हैं। यह उचित लगता है, लेकिन यहां एक समस्या है। इसे एक द्विभाजक समय कलन विधि के रूप में जाना जाता है। इनबॉक्स जो दोगुना भरा हुआ है, इनमें दोगुना समय लगेगा और उनमें से कई को दो बार करने की आवश्यकता होगी। इसका मतलब है चार बार काम। ऑपरेटिंग सिस्टम लिनक्स के प्रोग्रामरों के समक्ष 2003 में इसी तरह की समस्या आई। लिनक्स अपने कार्य को महत्व के क्रम में रैंक करता है और कभी-कभी कार्यों की तुलना में कार्यों की रैंकिंग करने में अधिक समय लेता है। प्रोग्रामर्स का प्रतिगामी समाधान इस पूर्ण रैंकिंग को सीमित संख्या में प्राथमिकता बकेट में बदलना था। आगे क्या करना है इसके बारे में प्रणाली कम सटीक थी, लेकिन इसकी कमी को प्रगति में अधिक समय व्यतीत करके पूरा किया गया था। तो अपनी ईमेलों के साथ हमेशा सबसे महत्वपूर्ण काम करने पर जोर देना मेल्टडाउन का कारण बन सकता है। सामान्य से तीन गुना ऊपर तक भरे एक इनबॉक्स को साफ करने में नौ गुना अधिक समय लग सकता है। आपके लिए कालक्रमानुसार उत्तर देना बेहतर होगा या यादृच्छिक रूप से भी। आश्चर्यजनक रूप से कई बार सही क्रम में काम करना उन्हें पूरा करने के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। एक और अंतर्दृष्टि जो कंप्यूटर शेड्यूलिंग से उभरती है, वो आधुनिक जीवन की सबसे प्रचलित विशेषताओं में से एक है, व्यवधान। कोई कंप्यूटर एक से दूसरे कार्य पर जाता है, उसे संदर्भ स्विच करना होता है जो उसे बुकमार्क कर लेता है और पुराने डेटा को उसकी स्मृति से बाहर ले जाता है और नया डेटा इसमें आता है।
इनमें से हर कदम की एक लागत होती है। यहाँ अंतर्दृष्टि यह है कि उत्पादकता और जवाबदेही के बीच एक मौलिक तालमेल है। गंभीर कार्य करने का अर्थ है संदर्भ स्विच को न्यूनतम करना। प्रतिक्रियाशील होने का अर्थ है कुछ भी होने पर प्रतिक्रिया करना। ये दो सिद्धांत मूल रूप से तनाव में है। इस तनाव को पहचानने से हम ये निर्णय कर सकते हैं कि संतुलन कहाँ स्थापित करना चाहिए। इसका स्पष्ट हल है व्यवधानों को कम करना। कम स्पष्ट बात उन्हें समूहबद्ध करना। यदि किसी सूचना या ईमेल के लिए तत्काल प्रतिक्रिया की आवश्यकता नहीं है तो एक घंटे में एक बार तो ठीक यही है कि आपको उन्हें उतनी ही बार जांचना चाहिए और नहीं। कंप्यूटर विज्ञान में इस विचार को इंटरप्ट कोअलेसिंग के नाम से जाना जाता है। जब वो आपके सामने आते हैं, तब चीज़ों से निपटने के बजाय, ओह, माउस हिल गया था, एक की दब गई थी, फ़ाइल अधिक डाउनलोड किया गया। सिस्टम इन व्यवधानों को ऐसा समूहित करता है कि वह कब तक प्रतीक्षा कर सकते हैं। 2013 में व्यवधान कोअलेसिंग ने लैपटॉप की बैटरी के जीवन में बड़े पैमाने पर सुधार किया, क्योंकि व्यवधानों को रोकने से प्रणाली सभी की एक साथ जाँच करती है और कम शक्ति वाली स्थिति में प्रवेश कर सकती है। कंप्यूटर की तरह ही ऐसा हमारे साथ है। शायद समान दृष्टिकोण अपनाने से हम उपयोगकर्ताओं का ध्यान पुनः प्राप्त कर सकते हैं और ये हमें आधुनिक जीवन में एक दुर्लभ यानी एक चीज़ विश्राम वापस दे सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके TED-Ed के साथ नए कौशल सीखते रहें, जहाँ आप अपनी महत्वपूर्ण सोच को बेहतर बनाने से लेकर पेचीदा पहेलियों को हल करने का तरीका सीखने तक हर चीज़ पर एनिमेशन पा सकते हैं। लाइन पर रहें और जिज्ञासु बने रहें।